रुकार देऊंगे बठिंडा तो सांसा थरसमुत कौर बादल ने लोक सबादे विच मानसा शेहर दी रेलवे साइडिंग दा मुद्दा चुकिया मांसा शहर तो दूर नरंदरपुरा स्टेशन वल साइडिन शिफ्ट करन दी मांग ही दिया हरसमित कॉर बादल ने केंडरी रेल मंत्री अश्मनी वेश्टव नो पतर वी इस बाबत लिख है माल गड़ियां दी लोडिंग टे अनलोडिंग लई इस्तेमाल होंदा है रेलवे दा साइडिंग ट्रक तो इसनो ही शिफ्ट करन दी मांगो उना वलों कीती गई तो इस बाबत उना ने पतर भी लिख है हरसमित कॉर बादल ने केंडरी रेल मंत्री अश्मनी वेश्ट अबनु इस बाबत पतर लिख है ते मामने ते गौर करन दी गल कही है दस्दी के मुद्दा जड़ा है हरसमित कॉर बादल ने लोक सबादे वेश्ट चुकिया मांसा शेहर दी रेलवे साइडिंग दाये मुद्दा जिस्ते चल दिया कई बार हाथ से भी वापर देने सब मैं मलते जी से पूछना चाती हो कि मांसा शेहर के बीच में जो मेरी रेलवे की साइडिंग है साइडिंग के बीच में है और वहाँ पे सारी रेक चाहे, FCI के लोडिंग, अन्लोडिंग होती है, सिमेंट के रेक साते हैं, या वहाँ पे फोर्टिलाइजर, सिमेंट, जो कोछ आता है, यह सब उधर मांसा शेहर के पीछ के साइडिंग में होती है जिस करके शेहर में बहुत सारे एक्सिडेंट्स होते हैं किसी ने हस्पताल स्कूल जाना है तब भी वो ट्रपों के बीच में से मैं माने मंत्री जी से पूछना चाहती हूं कि क्या इसको फॉर्वर्ड मुव्मन नुरंदर्पुरा जो नाराश से समंधिते हैं वहां पर इस चीज़ को शिप्ट किया जाए ताकि यह शेहर को यह सुहुलत मिल जाए और यह एक्सिडेंस हमारे रुक जाए यह शेहर में बह पर जानी यह थे और बीबा जिया ने बड़े उथे अपने बढ़ने बोले और शहर दे ओस प्लेटी मुवार्ट लेजान वासा मुद्दा रख्या है मैं सम्धा में सारा शहर अजिशुकर कर जा रहा है और मैं संदम यह विवाजी ने जड़ा मुद्दा चुक्या है तो वड़ी पंचयत लोग सबादे वेचे चाक के अज साड़े मांसा वासियां वास्ते बहुत मान मैसूस करवाए है विवाजी अभेशा अपने काम नों तन दे ही नल कर देन तो और ना ने विशेश्त और ते मंत्री साहब नूँ वी चिठी लिखके जल्दी तो जल्दी सब्सक्राइब कर देने लोकान बहुत देखता हूं दिया उधे सबंदी वीबा ने वाज थाई है मांसा शेयर दी वाज थाई है मैं दिलोंता अनुवाद कर दा वीबाजी दा वी हरसमृत को और वीबाजी दा दिलों बहुत लंबे सब्सक्राइब कर दो चैनल वासियां दिये मांगसी दोदा मुद्दा चुक्किया है मेरे लिए मैं बहुत ही खुशी महसूश करना ते वीबाज हरसमत करना बहुत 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 तान्वाद करना